Kanker में शिकार के चक्कर में एक तेंदुआ कुएं में गिर गया। सरोना वन क्षेत्र से एक तेंदुआ भटक कर सारवांडी गांव पहुंचा, जहां पर वो एक कुएं में जा गिरा। मामले की जानकारी मिलने पर वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और रेस्क्यू की कोशिश की जा रही है। तेंदुए की उम्र पांच साल बताई जा रही है।
Kanker में एक खबर निकलकर सामने आई है कि एक तेंदुआ कुएं में गिर गया है और हम उसके पास पहुंच चुके हैं। ये वो कुआं है जहां पर तेंदुआ अभी भी अंदर बैठा हुआ है। हालांकि वो आराम फरमा रहा जरूर रहा है। वन विभाग की टीम यहाँ पर मौजूद है और उसको फिलहाल कवर कर दिया गया है ताकि किसी प्रकार की उसे दिक्कत ना हो, इस बात का ख्याल रखा जा रहा है। आपको दिखाना चाहूँगा, इस ओर ये घर है, ये राकेश कुमार का घर है और इसके घर के बाड़ी में जो है ये कुआं स्थापित है और ये दो बजे रात को ये कुआं में जो है तेंदुआ यहाँ पर गिरा, ऐसी जानकारी मिली। देख सकते हैं छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर है। किसी प्रकार के अनहोनी घटना हो सकती थी। बताया जा रहा है कि मुर्गे की शिकार करने के लिए वो यहाँ पर पहुंचा हुआ था और वन विभाग की टीम यहाँ पर मुस्तैद है। वो तमाम जो टीम है वो उसकी हरकत पर नजर बनाए हुए हैं ताकि किसी प्रकार की उसको परेशानी ना हो या फिर कोई घटना दुर्घटना ना हो, इस बात का ध्यान रखा जा रहा है। सर ये बताइए, ये जो तेंदुआ यहाँ पर गिरा हुआ है, इसके लिए आप लोग रेस्क्यू करने के लिए क्या प्रयास कर रहे हैं?
हम लोग अभी दिन को यहाँ रेस्क्यू कर रहे हैं। अब शाम ढलेगा, अंधेला होने के बाद जो है ना सीढ़ियाँ लाए हैं, उसको डालेंगे वहाँ कुएं में।
अभी फिलहाल किस तरह से प्राथमिक रूप से क्या क्या कार्य किए गए हैं?
अभी जो है उसके लिए वो चैली डाला हुआ है, उसमें आराम कर रहा है वो, और उसके खाने के लिए जो मुर्गी डाला गया था।
ये किसका घर है सर? कितने बजे रात के आसपास पहुंचा बता रहे हैं?
ये राकेश कुमार कोर्राम का घर है। और ये लगभग दो बजे आसपास में गिरा है।
वाइल्ड लाइफ की टीम भी है। मैम आपसे जानना चाहेंगे, ये जो जिस तरह से जंगली जानवर रिहायशी इलाकों में पहुंचते हैं, क्या मुख्य वजह रहती होगी?
एक्चुअली जंगली जानवर जितने भी हों, चाहे वो कार्निवोरस हो या हर्बीवोरस हो, अगर वो लोग कभी जंगल छोड़ के अगर किसी गांव की तरफ, शहर की तरफ आ रहे हैं, तो इसका एक ही रीज़न मान सकते हैं, या तो उनके लिए खाने की कमी हो रही है वहाँ पे। तो जैसे हर जगह पे जंगल की कटाई चल रही है, साथ साथ में कितनी बार जंगल नहीं है तो इसका मतलब कोई भी जानवरों के मतलब सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं वहाँ पे। तो जैसे ये जंगली जानवर हमारा जो तेंदुआ है, इसके लिए भी जैसे इसके खाने के लिए जंगल में जैसे हम लोग को खरगोश मिलता है, हिरण मिलता है, अगर इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है तो इसका मतलब ये है कि ये गाँव की तरफ आएंगे, मतलब अपना खाना ढूंढने के लिए। साथ ही में गांव में जो कोई भी जानवर मिलता है, चाहे वो भैंस हो गया, बैल हो गया या फिर मुर्गा हो गया, ये लोग एक कन्फाइंड प्लेस में मिलते हैं, मतलब एक कैप्चर जगह होती है जहाँ बंधे हुए रहते हैं, तो इनके लिए वो बहुत ईजी रहता है मतलब उनको पकड़ के खाना। अगर किसी जंगल में ये लोग पकड़ते कोई जानवर तो उसमें काफ़ी इनकी मतलब प्रे चेस होता है इनका बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसमें एनर्जी बहुत कंज्यूम होती है, तो इनके लिए ये ईजी प्रे पड़ता है, जिसकी वजह से ये गाँव की तरफ बढ़ते हैं, मतलब कोई भी खाने के लिए।
अभी क्या प्रयास किए जाएंगे इसको निकालने के, रेस्क्यू करने के लिए? क्या क्या इक्विपमेंट कुछ आवश्यक चीज़ें हैं यहाँ पर?
एक्चुअली इक्विपमेंट ऐसा कुछ नहीं है, हम लोगों ने यहाँ सीढ़ी मंगाई है क्योंकि कुएं में अगर हाँ हाँ जी, ये तीस फीट की सीढ़ी है, अभी डबल है तो पंद्रह फीट करीब की है।
ये ये जो सीढ़ी देख रही है, ये सीढ़ी मंगाई है। अच्छा,
तो अगर कुएं में जैसे कोई भी जाना पड़ता है, चाहे वो भालू हो गया, तेंदुआ हो गया, तो हम लोग यही कोशिश करते हैं कि उसको सीढ़ी डाल के निकालें, क्योंकि ये लोग की ग्रिप अच्छी रहती है सब चढ़ने में, तो तेंदुआ भी है, इसको सीढ़ी की मदद से आराम से वो बाहर निकल सकता है।
कब डालेंगे इस सीढ़ी को और ये कितने बजे के आसपास लगता है कि रेस्क्यू हो सकता है?
ये सीढ़ी जैसे ही थोड़ा शाम हो गई, मतलब साढ़े पाँच छः के बाद ही जैसे थोड़ा अंधेरा होना शुरू होगा, तो इसी समय हम लोग कोशिश करेंगे सीढ़ी डाल के निकालने का, क्योंकि इस समय दिन के समय गांव वाले भी खेत में जाए रहते हैं। अगर हम लोग उसको अभी छोड़ेंगे भी, मतलब निकालने की कोशिश करेंगे, तो किसी के खेत वेत में जाके झाड़ी में जगह ले सकता है, कहीं भी रह सकता है।
नुकसान पहुंचा सकता
हाँ, नुकसान पहुंचा सकता है। साथ में अभी ये ट्रॉमाटाइज ट्रॉमाटाइज भी होगा, ये बस सिचुएशन में होगा ये।
है। अच्छा,
तो अगर इसके सामने कोई भी ऐसे आएगा तो हम अ, सब पॉसिबिलिटी है कि हमला कर सकता है किसी पे।
अभी मोमेंट नज़र नहीं आ रहा है, क्या भोजन दिया गया है?
हम्म। भोजन इसके लिए प्रोवाइड किया गया है हम लोगों ने, एक मुर्गी है उसको मतलब डाला है वहाँ पे, पर वो खा नहीं रहा है उसको। जब से हम लोग सुबह से आए हैं तब से उसको डाला तो है वहाँ पे ताकि उसको खाने की कोई दिक्कत ना हो, तो वो खा नहीं रहा है। तो वही उसकी अभी जैसे फंसा है वो, उसके इतने सारे लोगों को देख के घबराया है, तो इस चक्कर में मतलब वो खाना पीना जो उसका नहीं हो पा रहा है अच्छे से।
ये थे वन विभाग की टीम और आप देख सकते हैं ये वो सीढ़ी यहाँ पर मौजूद है। इस सीढ़ी को जो है शाम के वक्त उस कुएं में उतारा जाएगा ताकि तेंदुआ ग्रिप बनाकर उस सीढ़ी के माध्यम से बाहर निकल सके। चूँकि अभी रिहायशी इलाका है, ग्रामीण इलाका है, इस इलाके में दोपहर के वक्त काफ़ी संख्या में किसान अपने खेतों में मौजूद रहते हैं। किसी प्रकार का अनहोनी घटना ना हो इस बात का ध्यान रखा जा रहा है। शाम के वक्त इसे रेस्क्यू किया जाएगा। नीरज तिवारी, NDTV, Kanker.